Hello all and welcome back again in Recognition IAS. हम लोग बातें कर रहे थे मॉडर्न हिस्ट्री के बारे में, और इस मॉडर्न हिस्ट्री में बेसिकली हम लोगों ने लास्ट क्लास में देख रखा था अराइवल ऑफ यूरोपियन कंपनीज़ के बारे में। अराइवल ऑफ यूरोपियन कंपनीज़ में सबसे पहले हम लोगों ने बात किया था पोर्चुगीज़ के बारे में, फिर ब्रिटिश, डेन, फ्रेंच और फिर लास्टली हम लोगों ने बात किया हुआ था डच के बारे में। इन सब लोगों में हम लोगों ने देखा कि जो ब्रिटिशर्स थे बेसिकली वो अपने कई तरीकों के माध्यम से जितने भी इंडियन डायनेस्टीज़ थे उनको आपस में लड़ाया और उनके ऊपर में फिर अल्टीमेटली कैप्चर भी करते चले जा रहे थे। कुछ चीज़ों के बारे में हम लोगों ने देख रखा है और कुछ चीज़ों को हमें आगे अभी देखना है। अब ब्रिटिश एम्पायर जब जैसे जैसे आगे बढ़ेगा वैसे वैसे बाकी जितने भी यूरोपियन कंपनीज़ हैं उनके साथ में इनकी वॉर होना शुरू हो जाती है। जैसे कि हम लोगों ने देख रखा था 1759 में डच के साथ में वॉर हुआ था, पोर्चुगीज़ के साथ में वॉर हुआ था और बाकी स्पेन के साथ, स्पेन तो खैर यहाँ पर है ही नहीं, लेकिन बाकी फ्रेंच के साथ में जो वॉर हुए थे उसको हम लोग Carnatic war के नाम से भी जानते हैं। Carnatic war कर्नाटक के एरिया में हुआ था और कर्नाटक की पॉलिटिक्स को लेके हुआ था। लेकिन यहाँ पर सिर्फ कर्नाटक ही एज ए प्लेयर इन्वॉल्व नहीं है, यहाँ पर मल्टीपल प्लेयर इन्वॉल्व है, जिसमें से ब्रिटिश, फ्रेंच, मराठा, मुग़ल, कर्नाटक और हैदराबाद ये सब इम्पॉर्टेंट एरियाज़ हैं। इसके अलावा छोटे-मोटे और भी लोग हैं जो बहती गंगा में सबने हाथ धोया था, लेकिन यहाँ पर जो इम्पोर्टेंट प्लेयर है वो है ब्रिटिश और फ्रेंच। और यही रीज़न है कि जो Carnatic war है वहाँ पर जो दो इम्पोर्टेंट प्लेयर निकल के आते हैं वो आपके फ्रेंच और ब्रिटिश ही निकल के आते हैं। Carnatic war को दूसरे वर्ड्स में ऐसे भी समझा जा सकता है कि ये एक ऐसा वॉर था जो शुरू कहीं और हुआ था और अंत कहीं और हुआ था। जैसे फ्रेंच और ब्रिटिश के बीच में जो ये राइवलरी चल रही थी आपस में, इन राइवलरीज में केवल इंडिया में ही नहीं प्रॉब्लम थी, ये प्रॉब्लम एक्चुअल में यूरोप में भी थी। और वहाँ पर भी जो पॉलिटिक्स थी, जैसे कि ऑस्ट्रिया की पॉलिटी, ऑस्ट्रिया की पॉलिटी को लेकर के जो वॉर वहाँ से शुरू हुए थे वो सारे वॉर यहाँ इंडिया में आकर के ख़त्म हो रहे थे। इन सारी चीज़ों को हम लोग बेसिकली डिस्कस करेंगे अपने इस सेशन में और हम लोग देखेंगे Carnatic war के बारे में। Carnatic war के रीजंस को देखें तो यहाँ पर देखिए मल्टीपल रीजंस हैं, जैसे कि कुछ यहाँ पर छोटे-छोटे लिखे गए हैं, जैसे कि निज़ाम और हैदराबाद के बारे में, जो यहाँ पर जो रूलर था उसका नाम था निज़ाम उल मुल्क या फिर असफ जाह नाम था बेसिकली इसका। कोरोमंडल के एरिया में डेक्कन का जो एरिया था वो मुगल जो है यहाँ पर कंट्रोल कर रहे थे और यहाँ पर कंट्रोल करने वाला जो बंदा था उसका नाम था सादतुल्लाह खां।
सादतुल्लाह खान ने क्या किया था कि अगला नेक्स्ट हीर दोस्त अली खान को बना दिया था, यानी कि जो कर्नाटक के एरिया था बेसिकली वो कैप्चर किया हुआ आ चुका था मुगल्स के द्वारा, मुगल के डेक्कन के एरिया में आता था और यहाँ पर सादतुल्लाह खान जो है वो राज्य करता था। सादतुल्लाह खान ने अपने नेक्स्ट अगला जो उत्तराधिकारी था, अगला जो नेक्स्ट आएगा राजा बनेगा, उसको बता दिया गया था कि दोस्त अली खान जो है बनेगा, वो उसका बेसिकली रिलेटिव लगता था। 1741 में हुआ क्या कि जो मराठास थे, जो बेसिकली पैसे के लिए ही, मॉनेटरी कंपनसेशन के लिए ही वॉर लड़ते थे, गोरिल्ला वॉरफेयर करते थे, इन्होंने क्या किया कि एक दोस्त अली को आए, मार दिए और चले गए। और साथ ही साथ में जो चंदा साहब थे, जो बेसिकली दोस्त अली का रिलेटिव था और वो आगे राजा बन सकता था, उसको ये लोग उठा ले गए। सादत अली खां जो था वो सरेंडर कर दिया था और इस तरीके से जो कर्नाटिक है उसका फ्यूचर अब वैक्यूम में पड़ गया, क्योंकि अगला जो हीर, अगला जो उत्तराधिकारी बनने वाला था दोस्त अली, वो मार दिया जा चुका है और उसके जो अगला बंदा है वो चंदा साहब, वो भी कैप्चर किया जा चुका है, उसको भी ये लोग उठा करके लेते आए हैं। तो कर्नाटक में अब पॉलिटिकल वैक्यूम एक क्लियरली दिख रहा था कि आगे आने वाला है। तो यहाँ पर देखेंगे जो मेन पार्टी है वो है असफ जाह पार्टी, और इस असफ जाह ने क्या किया था कि अनवरुद्दीन एक बंदा था, अनवरुद्दीन को अपॉइंट कर दिया गया था कि चलो भाई तुम जो है वो कर्नाटक को देखना। तो कर्नाटक को मॉनिटर करने के लिए असफ जाह की पार्टी ने, यानी कि हैदराबाद की पार्टी ने देख लिया था और इसको, इसका साथ दे रहे थे ब्रिटिशर्स। इसी समय पर हुआ क्या कि जो ब्रिटिश और फ्रेंच है ये दोनों भी ऑस्ट्रिया की पॉलिटी में इन्वॉल्व हो गए थे और ऑस्ट्रिया में पॉलिटी के इन्वॉल्व होने के कारण से ये जो वहाँ की वॉर थी वो इंडिया में भी कैरी फॉरवर्ड हो गई थी और इसी कैरी फॉरवर्ड को ही हम लोग बोलते हैं Carnatic war. First Carnatic war के बारे में अगर डिटेल में बात किया जाए तो सेवनटीन सिक्स, 1746 में स्टार्ट होती है और 1748 तक ये चलती है। हालांकि देखिए ये वॉर रुकी नहीं थी, फिर ये कंटिन्यूड हो गई थी सेकंड Carnatic war और फिर थर्ड Carnatic war तब तक हुआ था जब तक कि दोनों में से कोई एक प्रॉपरली हार नहीं गया था। यहाँ पर अगर यही बात किया जाए फर्स्ट Carnatic war में, तो देखिए फ्रेंच और ब्रिटिश ऑस्ट्रिया में आपस में वॉर लड़ रहे थे ऑस्ट्रिया की पॉलिटी को लेकर के। जब वहाँ पर वॉर बायसनेस नहीं हो रही थी, जैसे वॉर वहाँ पर जब दोनों पार्टीज़ में चल रही थी, तो अल्टीमेटली जो ब्रिटिशर्स थे उन लोगों को ये भी बोल दिया गया कि तुम इंडिया में भी यार अपना वॉर वगैरह छेड़ सकते हो, उसको कंटिन्यू कर लो। और वैसे भी देखिए ये तो देश प्रेमी होता है कि जहाँ पर भी रहेंगे वहाँ पर विरोध तो करेंगे ही करेंगे। तो ये जो विरोध होता है कुछ लोगों का गांधी टाइप का विरोध होता है और कुछ लोगों का विरोध जो है वो कुछ क्लाइव टाइप का होता है। तो यहाँ पर भाई ये तो क्लाइव वाले लोग ही हैं, तो क्लाइव से एक्चुअल में यहाँ पर विरोध जो दिखाया गया वो बर्नोटे ने दिखाया। बर्नोटे ने क्या किया था कि जो यहाँ की फ्रेंच शिप्स थी उनको फिर कैप्चर कर लिया। अब जो सीधी सी बात है, जो फ्रेंच है और उस समय फ्रेंच जो है वो डुप्ले था बेसिकली। डुप्ले ने क्या किया, डुप्ले उस समय एक्चुअल में क्या है कि जो चंद्रनगर थी उस फैक्ट्री का ये वायसराय बना दिया गया था और बाद में इसे ट्रांसफ़र कर दिया गया था पौंडीचेरी में।
तो पौंडीचेरी का बेसिकली कह सकते हैं कि ये एक तरीके से वायसराय था और यहाँ पर वो फ्रेंच कंपनी के लिए काम कर रहा था। काफ़ी स्ट्रैटेजिक और काफ़ी शांत स्वभाव का बंदा था। जैसे ही डुप्ले को पता चला कि फ्रेंच शिप जो होती हैं वो बर्नोटे ने कैप्चर कर लिया है, तो वो खुद भी अटैक कर सकता था, लेकिन उसने अटैक नहीं किया। इसने हायरार्की फॉलो की और हायरार्की यही कहती है कि जो भी, जिस भी अथॉरिटी के, जिस भी गवर्नमेंट के अंडर में शिप्स हैं, उस एरिया में, उस एरिया के लोगों से बेसिकली कैप्चर, उस एरिया के लोगों से, उस एरिया के जो राजा है उससे बेसिकली पहले रिक्वेस्ट करना होगा, उसको बोलना होगा कि हमारी शिप को छुड़वाइए। और इस कारण से डुप्ले सबसे पहले कर्नाटक के नवाब के पास गया। कर्नाटक के नवाब जो कि बेसिकली अनवरुद्दीन है, इसने कोई इंटरेस्ट नहीं शो किया। इसने जो है इनको बस जाने दिया कि या तुम अपना देख लो ऐसे वैसे। अब सीधी सी बात है, डुप्ले के पास एक ऑप्शन कैंसिल हो गया। खुद भी अटैक कर सकता था लेकिन अटैक उसने नहीं किया। इसने मॉरिशस का जो राजा था जिसका नाम था लॉ बॉर्डन, इसके पास गया और अल्टीमेटली यहाँ पर बोला कि यार देखो ऐसा है कि हमारी शिप वगैरह जो है वो कैप्चर कर ली गई है। तो जो लॉ बॉर्डन होता है, लॉ बॉर्डन था मॉरिशस का किंग, इसने कहा कोई बात नहीं, हम अटैक करेंगे और हम तुम्हें तुम्हारी शिप को दिलवाएंगे। मॉरिशस के किंग ने क्या किया, लैंड और वाटर दोनों ही साइड से अटैक किया और अल्टीमेटली जो शिप्स हैं उनको तो फ्री कराया ही कराया, साथ ही साथ में जो मद्रास का एरिया जो 1640 में, 1640 में ब्रिटिश ने कैप्चर कर रखा था उसको भी कैप्चर कर लिया। और इस तरीके से ब्रिटिश को अब अच्छी खासी गलती समझ में आ गई थी कि यार फ्रेंच के हमने <clears throat> शिप को कैंसिल, शिप को कैप्चर किया, अब मद्रास उसके चक्कर में निकल गया। अब इस कारण से ब्रिटिश क्या किए कि चलो ठीक है मॉरिशस के किंग के साथ में ट्रीटी साइन कर लेते हैं और पैसा वैसा दे करके इनको निकाल देते हैं। तो मॉरिशस के किंग ने ultimately forty thousand pound as a penalty दिया। मॉरिशस, ब्रिटिश ने मॉरिशस किंग तो forty thousand as a penalty दिया और फिर मद्रास को वापस पा लिया। लेकिन जैसे ही मॉरिशस वाले साहब अपने वापस जा रहे थे वैसे ही डुप्ले ने अटैक करके मॉरिश मद्रास को कैप्चर कर लिया। What a game play. Game play अगर आप देखेंगे यहाँ पर डुप्ले का, तो अंग्रेज़ों का पहले कॉन्फिडेंस को गिराया, कॉन्फिडेंस को गिराने के बाद मद्रास को हथियाया और मद्रास को हथियाने के बाद अब ये डुप्ले वायलेंट हो चुका था। अब ब्रिटिश के पास क्या ऑप्शन था? ब्रिटिश जो है वो कहे कि यार चलो ठीक है कर्नाटक के नवाब से बात करते हैं। तो कर्नाटक के नवाब के पास यानी कि अनवरुद्दीन से बात करने जाते हैं और सरप्राइजिंगली अनवरुद्दीन इस बार कहता है कि हाँ हम वॉर लड़ेंगे। तो कर्नाटक का नवाब जो होता है इंटरेस्टेड हो जाता है अगेंस्ट द फ्रेंच। अब जो कर्नाटक का नवाब अनवरुद्दीन रहता है और डुप्ले, इन दोनों के बीच में टॉक होती है और इन दोनों की टॉक जो है वो हॉट टॉक में भी बदल जाती है। डुप्ले कहता है कि यार मद्रास आप जो है खुद रखिए, ब्रिटिश को देने की क्या ज़रूरत है, इससे आपका टेरिटरी भी एक्सपेंड होगा, अच्छा खासा एरिया है और फिर जो है फैक्ट्रीज़ वगैरह भी हैं, पैसा भी अच्छा खासा होगा। लेकिन नवाब जो है वो ब्राइब समझ के इसको एंग्री हो जाता है और अल्टीमेटली फिर नवाब जो है इस हॉट टॉक के कारण से अटैक कर देता है डुप्ले के ऊपर में। और इस अटैक को जाना जाता है सेंट थोम वॉर या फिर इसी को बोलते हैं बैटल ऑफ अडियार। अल्टीमेटली यहाँ पर फ्रेंच और कर्नाटिक नवाब अनवरुद्दीन के बीच में वॉर हो जाता है। फ्रेंच के साइड से जो कैप्टन साहब रहते हैं उनका नाम है कैप्टन पैराडाइज और कर्नाटक की तरफ से जो है अनवरुद्दीन रहता है। दोनों के बीच में वॉर होने ही वाला रहता है, लेकिन फुल स्टॉप लग जाता है। कैसे लग जाता है? जो ऑस्ट्रिया में पॉलिटी चल रही थी, ऑस्ट्रिया में ब्रिटिश और फ्रेंच के बीच में आपस में जो भी वॉर वगैरह हो रही थी, वहाँ पर ट्रीटी हो जाती है और वहाँ पर ट्रीटी होती है, उसका नाम है एक्स लॉ शैपेल ट्रीटी। इससे क्या है, ब्रिटिश और फ्रेंच आपस में दोनों कॉम्प्रोमाइज़ कर लेते हैं और कॉम्प्रोमाइज़ का मतलब यही है कि इंडिया में भी वॉर को रोक दिया जाता है। As part of the treaty Madras जो है वापस से ब्रिटिश को दे दी जाती है और यूएस का एरिया एक लुईबर्ग है जो फ्रेंच को दे दिया जाता है। तो ये जो यूएस वाला है, ये चीज़ आप लोग वर्ल्ड हिस्ट्री में पढ़ेंगे आगे। फिलहाल के लिए केवल और केवल समझ लीजिए कि हाँ ठीक है, लुईबर्ग का एरिया फ्रेंच को दे दिया जाता है। क्लियर? और इस तरीके से बेसिकली ये जो वॉर होने वाली थी, जो तैयार थी, नहीं हुई और ये बेसिकली एक मूवी का केवल और केवल टाइटल बन करके रह गया। मूवी चल ही नहीं पाई, केवल टाइटल ही बन के रह गया। लेकिन अगर मूवी बनी है तो मूवी चलेगी तो ज़रूर, और मूवी चलेगी तो सीधी सी बात है कुछ ना कुछ कंडीशन बननी ही थी। तो कंडीशन बेसिकली बनती आ रही थी, दोनों ही पार्टी एक दूसरे से बहुत ही ज़्यादा जो है वो द्वेष रख रही थी, दोनों एक दूसरे के अगेंस्ट में थी, ब्रिटिश साइड से भी और फ्रेंच साइड से भी। और यही रीज़न था कि बहुत ही जल्दी सेकेंड Carnatic war भी स्टार्ट हो गया, दैट इज़ 1749 से 54 के बीच में। कर्नाटक में एक्चुअल में हुआ क्या था कि जो दोस्त अली मर गया था और मरने के बाद फिर अल्टीमेटली जो चंदा साहब थे उनको भी उठा ले गया गया था। तो जो कर्नाटक था उसमें पॉलिटिकल वैक्यूम अभी हम लोगों ने बात किया था कि छाया गया था या फिर छाने वाला था, सादतुल्लाह के बाद छा जाएगा, और इनफैक्ट वही हुआ भी। जैसे ही कर्नाटक के नवाब बेसिकली खाली होते हैं तो कर्नाटक का एरिया खाली हो जाता है। अब सिर्फ कर्नाटक ही नहीं, एक्चुअल में हैदराबाद में भी उसी समय पर काले बादल छा जाते हैं। होता क्या है, हैदराबाद को जो निज़ाम रहता है असफ जाह, वो भी मर जाता है। अब यहाँ पर क्वेश्चन ये उठता है कि यार अगला नवाब बनने का कौन? तो अगला नवाब बनने के लिए यहाँ पर जो बंदे रहते हैं वो असफ जाह का लड़का रहता है। असफ जाह का जो लड़का रहता है उसका नाम रहता है, एक second let me highlight, Asaf Jah का जो लड़का रहता है उसका नाम रहता है निज़ाम शाह, नासिर जंग, सॉरी नासिर जंग नाम रहता है इसका। लेकिन होता क्या है कि नासिर जंग का एक और चचेरा भाई रहता है जिसका नाम रहता है मुजफ्फर जंग। अब मुजफ्फर जंग और नासिर जंग ये दोनों आपस में लड़ जाते हैं कि यार हम राजा बनेंगे, हम नवाब बनेंगे, तो इस तरीके से दोनों के बीच में वॉर हो जाती है। अब इस वॉर में सीधी सी बात है, एक केवल और केवल प्लेटफॉर्म चाहिए था ब्रिटेन और फ्रेंच को, तो दोनों को प्लेटफॉर्म मिल गया था।
मुजफ्फर जंग की हेल्प करने के लिए डुप्ले आ गया और ब्रिटिश की हेल्प करने, ब्रिटिश जो है वो नासिर जंग की हेल्प करने के लिए पहुंच गया। ये तो हुई हैदराबाद की पॉलिटिक्स। इसी तरीके से पॉलिटिक्स कर्नाटक में भी चल रही थी। कर्नाटक में हुआ क्या कि अनवरुद्दीन एक साइड में राज्य कर रहा था और दूसरे साइड में फिर चंदा साहब भी लौट करके आ गए मराठाओं के पास से। अब चंदा साहब तो ओरिजिनल हो गए कि वो तो एक्चुअल में उन्हें ही राज्य करना चाहिए, और अनवरुद्दीन तो अपॉइंटेड बंदा था, प्रॉक्सी बंदा था। तो अब इन दोनों के बीच में वॉर हो गई कि अब आगे कौन राजा बनेगा। मतलब आप ये समझ सकते हैं कि ये लड़ाई जो थी वो बिहार की पॉलिटिक्स थी, जहाँ पर एक तरफ जो है वो नीतीश कुमार थे और दूसरे तरफ जो होता है ये आपके एक पुराने वाले सीएम थे बेसिकली, उनका नाम मुझे ध्यान नहीं आ रहा है। तो ये दोनों आपस में क्या है बेसिकली लड़ गए थे। तो इस तरीके से क्या हुआ कि जो चंदा साहब है उनको फिर से हेल्प करने के लिए डुप्ले आ गया और ब्रिटिश जो होता है हेल्प करने के लिए अनवरुद्दीन को आ गए थे। ठीक है, अब यहाँ पर बेसिकली वॉर स्टार्ट होने ही वाली थी क्योंकि अब पार्टी बन चुकी थी। अब पार्टी यहाँ पर देखेंगे तो यहाँ पर देखिए पार्टी क्या बन रही है, मुजफ्फर जंग, डुप्ले और चंदा साहब। ठीक है, इसको बोलते हैं हम लोग एम सी डी। ठीक है, मुजफ्फर जंग, चंदा साहब और डुप्ले। और इधर आप देखेंगे तो ये बन गया है एम ए एन। मैन का मतलब हो गया कि यहाँ पर एम से हो गई आपकी जैसे दिस ए फॉर ब्रिटिश हो गया, एन फॉर नासिर जंग हो गया और एम फॉर हो जाता है मोहम्मद अली। लेकिन ये मोहम्मद अली अभी थोड़ी देर में आएंगे, सो डोंट वरी अभी क्या चल रहा है ब्रिटिश के साथ, अभी आप लोग छोड़ दीजिए क्या चल रहा है। फिलहाल एमसीडी बन गया है, एमसीडी तैयार हो गई है। एमसीडी तैयार हो गई है तो सीधी सी बात है वॉर तो लड़ेंगे ही लड़ेंगे। तो एमसीडी ने क्या किया था, सबसे पहले कर्नाटक को ही निपटाया और यहाँ पर हुआ क्या कि अनवरुद्दीन के ऊपर में अटैक कर दिया गया एमसीडी के द्वारा। अनवरुद्दीन बाय डिफ़ॉल्ट ये क्या होगा, इतने लोग मारने आएंगे तो मर तो जाएगा ही। तो अनवरुद्दीन बेसिकली जो होती है वो अनवरुद्दीन की डेथ हो जाती है। और अनवरुद्दीन का जो लड़का रहता है इसका नाम है मोहम्मद अली, ये भाग जाता है अपनी ज़िंदगी को बचाते हुए तिरुचिरापल्ली में। अब तिरुचिरापल्ली में जैसे ही वो भाग जाता है, इलाका कर्नाटक का हो गया किसके हाथ में, चंदा साहेब के हाथ में चला आया। चंदा साहब के हाथ में जैसे ही चला आता है तो ये अब डुप्ले को थैंक यू बोलते हैं। थैंक यू बोलने के लिए कुछ ना कुछ इनको हेल्प करेंगे ही करेंगे और अस्सी गांव जो है वो दे दिया जाता है डुप्ले को कि लो भाई इसमें जो भी करना है, दीवानी वसूलनी है दीवानी वसूलो, राज्य करना है राज्य करो, जो भी करना है वो करो। इन्होंने अपने कैपिटल को बना लिया था एरकॉट। और ये सारी चीज़ें जो हुई थी इस वॉर को बोला जाता है वॉर ऑफ एम्बर, जो कि 1749 में हुई थी। तो वॉर ऑफ एम्बर में बेसिकली ये सारी चीज़ें हुई थी। चंदा साहब अब नवाब बनाए जा चुके थे कर्नाटक की, या फिर हिंदी में बोला जाए तो यहाँ पर जो कर्नाटक है वहाँ पर फ्रेंच की फतह हो चुकी थी। फ्रेंच और ब्रिटिश में जो वॉर हुए थे उसमें फ्रेंच जो है वो जीत गए थे। ब्रिटिशर ने अब यहाँ पर अपना मुंह खोल लिया था और ये सोचे थे कि गेम प्ले क्या गेम खेल रहा है डुप्ले।
और इस गेम के बदले में इन्होंने कहा हम भी खेलेंगे, और इसलिए जो है ब्रिटिश ने भी अपना मैन बना लिया। मैन मतलब मोहम्मद अली हो गया, जो कि यही मोहम्मद अली जो होता है भाग गया था। बेसिकली ये अपोजिट साइड के लोगों को हेल्प कर रहे थे। जैसे मोहम्मद अली, इनके पिताजी जो अनवरुद्दीन थे, अनवरुद्दीन को मार दिया गया था, तो मार दिएंगे तो सीधी सी बात है फ्रेंच ने मारा तो ब्रिटिश के दोस्त बन गए। तो यहाँ पर यही हुआ कि मोहम्मद अली को हेल्प करने के लिए आ गए ब्रिटिश साहब, अंग्रेज ब्रिटिश हो गए, और नासिर जंग जो होता है ये हैदराबाद के लिए हेल्प करने के लिए मिल गए। अब इस तरीके से क्या हुआ, दोनों पार्टी अब बन चुकी है M C D versus M A N। अब जो भी वॉर होगी वो हैदराबाद की धरती पे होगी। तो चलते हैं हैदराबाद की धरती पर। 1750 में होता क्या है कि सीज ऑफ जिंजी हो जाती है, और यहाँ पर बेसिकली मैन जो है, मन, मतलब कि ब्रिटिशर्स जो होता है वो अटैक कर गए थे एमसीडी यानी कि डुप्ले यानी फ्रेंच के ऊपर में। अनफॉर्चुनेटली यहाँ पर डुप्ले की हार हो जाती है, और हार होने के कारण से अब हुआ क्या कि जो नासिर जंग है उसको हैदराबाद की कुर्सी मिल जाएगी, हैदराबाद का एरिया मिल जाएगा। तो हैदराबाद जो होता है यहाँ पर मिल गया था, लेकिन डुप्ले हार नहीं माना था, और यही काम आपको भी करना है, हार नहीं मानना है। डुप्ले ने हार नहीं मानी, और इसने क्या है, हारने के बावजूद भी उसने अपना ट्रंप कार्ड फेंका, और इस ट्रंप कार्ड में ऐसा फेंका कि जो आर्मी थी उसकी वो खुद ही नासिर जंग के अगेंस्ट हो गई और नासिर जंग को मार दिया गया। जीतने के बावजूद भी नासिर जंग की हार हो गई, नासिर जंग जो होता है वो मर गया। और अल्टीमेटली अब क्या है, जो रास्ता खाली हो गया मुजफ्फर जंग का, तो मुजफ्फर जंग जो होता है वापस से हैदराबाद की पॉलिटिक्स में जो होता है एंटर कर जाते हैं और वो बन जाते हैं नवाब। तो फ्रेंच जो है हार करके भी जीत जाते हैं, और इस तरीके से मुजफ्फर जंग को जो है मिल जाता है हैदराबाद का एरिया। लेकिन मुजफ्फर जंग जो है कर्नाटक से जब वापस जा रहा होता है तो मुजफ्फर जंग को भी निपटा दिया जाता है। यहाँ के जो पठान थे वो बेसिकली मुजफ्फर जंग को मार देते हैं, और इस तरीके से जो हैदराबाद की पॉलिटिक्स है वहाँ पर न फ्रेंच जीते न ब्रिटिशर जीते। तो अंत में जीता कौन? हुआ यहाँ पर कि फ्रेंच ने अल्टीमेटली क्या किया, असफ जाह का जो दूसरा लड़का था उसको राजा बना दिया जाता, उसको नवाब बना दिया जाता, और इस तरीके से प्रॉब्लम हो जाती है सॉल्व। लेकिन यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो कायदे से, कायदे से जो डुप्ले है वो बेसिकली दोनों जगह पे जीत गया। डुप्ले ने चंदा साहब को भी बिठा दिया है, तो हम जो आपका कर्नाटक है वो इलाके में भी डुप्ले की चलने लगेगी, फ्रेंच की चलने लगेगी, और साथ ही साथ में डुप्ले की हैदराबाद में भी चलने लगेगी, क्योंकि यहाँ पर भी इसने ही बिठाया हुआ है। तो एक तरीके से कह सकते हैं कि ये दोनों इलाके फ्रेंच जो होता है वो जीत गए थे। तो फ्रेंच जीतेंगे तो सीधी सी बात है, क्या ब्रिटिशर चुपचाप बैठे रहेंगे क्या? ऑब्वियसली नहीं। ब्रिटिशर भी समय खोजेंगे कि सही समय पे हम भी अटैक करेंगे। और समय आ गया था। हुआ क्या कि जो फ्रेंच थे वो थोड़े से सरकारी और थोड़े से बेवकूफ़, और इस कारण से डुप्ले को वापस बुला लिया गया। डुप्ले को वापस बुलाए तो अब यहाँ पर सीन ये हुआ कि यार अब तो फ्रेंच का जो गवर्नर है वो तो चला गया है, चलो अब कुछ ना कुछ प्लान करते हैं।
तो ब्रिटेन में क्या है कि प्लानिंग पर काम करना शुरू हुआ कि आखिर में कैसे हम मोहम्मद अली को छुड़ाएं, क्योंकि मोहम्मद अली एकमात्र ट्रम्प कार्ड बचा था ब्रिटेन के पास में। दूसरे साइड में तो मुजफ्फर जो इनका नासिर जंग है उसकी तो डेथ ही हो गई थी। तो अब यहाँ पर एक नया बंदा आता है जो बेसिकली ब्रिटिश क्लर्क रहता है, जिसका नाम है क्लाइव। क्लाइव को बोला जाता है ये बंदा बहुत ही ज़्यादा स्ट्रैटेजिक, बहुत ही प्लान्ड और बहुत ही ज़्यादा शार्प बंदा था और ये क्लर्क के बावजूद कर्नल तक पहुंचा था और बहुत ही ज़्यादा हाई पोजीशन पे पहुंच गया था। क्लाइव ने जब देखा तो उसने कहा कि यार ये तो बहुत ही आसान गेम है, रुको इसका गेम प्ले हम बनाएंगे, इसका चक्रव्यूह हम बनाएंगे। तो इसने क्या किया, इसने, इसने सबसे पहले टारगेट को कहा कि यार देखो ऐसा है कि मोहम्मद अली हमारा टारगेट है और हमें इसे फ्री करना है। इन्होंने कहा कि देखिए ब्रिटिश आर्मी को हम दो पार्ट में डिवाइड करेंगे, एक जो है आर्कॉट पे अटैक करेगा और दूसरा अटैक करेगा तिरुचिरापल्ली पर। लेकिन सबसे पहला जो अटैक होगा वो आर्कॉट पे होगा। जैसे ही आर्कॉट पे अटैक होगा, चंदा साहब को वापस लौटना पड़ेगा आर्कॉट को बचाने के लिए और मोहम्मद अली को फिर हम लोग छुड़ा लेंगे। एक्चुअल में हुआ क्या था कि मोहम्मद अली जैसे ही हार गया था और, अ, तिरुचिरापल्ली के एरिया में जाकर के छिप गया था अपनी जान को बचाते हुए, चंदा साहब ने कहा कि यार ऐसा है कि इनकी पूरी की पूरी पॉलिटिक्स ही ख़त्म कर देते हैं, इनकी आगे आने वाली जो भी पहचान है उनको भी ख़त्म कर देते हैं। तो चंदा साहब ने तिरुचिरापल्ली को चारों ओर से घेर के रखा हुआ था। अब घेर के रखा हुआ था तो घेरने के कारण से बाहर तो निकल नहीं सकते थे, बाहर निकलेंगे तो निपटा दिए जाएंगे। तो इस कारण से हुआ क्या कि अब चंदा साहब को पहले इस तिरुचिरापल्ली के एरिया से डाइवर्ट करना था, तभी कोई काम किया जा सकता था। इस कारण से क्लाइव ने गेम प्ले बनाया अपना कि आर्कॉट पे अटैक करेंगे तो चंदा साहब को वापस लौटना पड़ेगा अपनी कैपिटल को बचाने के लिए और फिर हम लोग मोहम्मद अली को फ्री कर देंगे। प्लान बहुत ज़बरदस्त था और प्लान सा-, सही भी हो गया, प्लान अचीव भी हो गया। अब यहाँ पर चंदा साहब के ऊपर जब अटैक किया गया तो चंदा साहब जो होता है अपनी कैपिटल को बचाने के लिए वापस आ गए अपने इस राजधानी पे। और जैसे ही बचाने के लिए आते हैं, जैसे ही ये बचाने के लिए आते हैं, वैसे ही रास्ते में इनकी डेथ हो जाती है, रास्ते में इनको मार दिया जाता है। ब्रिटिशर ने नहीं मारा था, लोकल्स ने ही, ट्राइबल्स नहीं मारा था, लेकिन हाँ इनको मार दिया जाता है। जैसे ही इधर ये निपटते हैं वैसे ही मोहम्मद अली को फ्री कर दिया जाता है और मोहम्मद अली को ब्रिटिशर्स लेकर के भाग जाते हैं। अब इस तरीके से अगर आप देखेंगे तो हैदराबाद में क्या हुआ, हैदराबाद में मुजफ्फर जंग राजा तो बना लेकिन इसको मार दिया गया और असफ जाह का दूसरा लड़का को राजा बना दिया गया, लेकिन फ्रेंच का पोजीशन हो गया। तो यहाँ पर फ्रेंच जो है वो जीत गए थे। दूसरे साइड में कर्नाटक एरिया में देखेंगे तो मोहम्मद अली को नवाब वापस से डिक्लेयर किया जा चुका है क्योंकि चंदा साहब की डेथ हो गई है। अब यहाँ पर ब्रिटिशर्स जीत चुके हैं, बराबर का मुकाबला फिर से हो गया। हैदराबाद कर्नाटक दोनों ही बराबर बराबर। अभी कोई भी चीज़ बराबर बराबर होती है तो फिर वहाँ पर फिर से एक फिर से एक वॉर होती है जो कि डिसाइडिंग वॉर आप बोल सकते हैं, और यही डिसाइडिंग वॉर हुआ था थर्ड Carnatic war के तौर पर 1756 से 63 के बीच में। ये देखिए, इसको और भी हम लोग जानते हैं सेवन ईयर्स वॉर के रूप में जानते हैं, और ये सेवन ईयर्स वॉर जो होती है यूरोप में चल रही थी दोनों पार्टीज़ के बीच में। तो यूरोप के जो सेवन ईयर्स वॉर थी ब्रिटिश और फ्रेंच के बीच में जो चल रही थी वो इंडिया में भी कंटिन्यू कर दी गई जिस तरीके से फर्स्ट Carnatic war में किया गया था। अब यहाँ पर इन्होंने किया क्या, दोनों अटैकिंग मोड में आ चुके थे, डुप्ले जा चुका था, डुप्ले की जगह पर काउंट दे लाली एक बंदा था वो आ चुका था। अब इन्होंने क्या किया, देखो ऐसा है, अब हम लोग डिफेंड नहीं करेंगे, अब हम लोग अटैक करेंगे। तो अटैक करने में क्या है कि फ्रेंच फैक्ट्री और ब्रिटिश फैक्ट्री एक दूसरे की फैक्ट्री पर अटैक करने लगी। अब देखिए 1756 का दौरान का टाइम पीरियड जो होता है, यहाँ पर जो है प्लासी का वॉर भी ये लोग लड़ चुके हैं। प्लासी 1757 में प्लासी लड़ेंगे, और यहाँ पर क्या है कि पूरी तरीके से अब ये तैयार हो चुके थे। इनफैक्ट प्लासी के वॉर में भी इनकी रिहर्सल हो चुकी थी जब फ्रेंच के साथ में वॉर लड़े थे, और अब नए फ्रेंच के साथ में लड़ने के लिए इनकी रिहर्सल हो चुकी है 1757 में ही। <clears throat> इन्होंने क्या किया कि लगे हाथ हर एक एरिया को, हर एक एरिया को अटैक करना शुरू कर दिया। फ्रेंच ने ब्रिटिश के एरिया में अटैक किया, यानी कि कर्नाटक के एरिया में, और ब्रिटिश ने बंगाल के एरिया में इनके निपटाना शुरू कर दिया, जैसे कि चंद्रनगर, कासिम बाजार, पटना, जहाँ जहाँ पर भी फ्रेंच की फैक्ट्री थी। बंगाल से इनको उठा करके फेंकना था, क्योंकि बंगाल का एरिया अब पूरी तरीके से ब्रिटिश के हाथ में आ गया था, क्योंकि नवाबशिप को उठा करके फेंक दिया गया था। प्लासी के वॉर के बाद में अब सारे के सारे जितने भी नवाब थे वो कठपुतली बन करके रह गए थे। तो ब्रिटिश अब बंगाल पर ज़्यादा टारगेट कर रहे थे और फ्रेंच को निपटाने की कोशिश भी की जा रही थी, और जबकि फ्रेंच जो होता है वो कर्नाटक के एरिया में अपना दिमाग लगा रहे थे। तो इस कारण से यहाँ पर ब्रिटेन जो है वो ज़्यादा स्ट्रैटेजिकली गेम प्ले कर रहा था। 1757 में अल्टीमेटली एक रियल वॉर स्टार्ट होता है फ्रेंच और ब्रिटिश के बीच में Carnatic war के फॉर्मेट में। यहाँ पर फ्रेंच के साइड से काउंट दे लाली रहता है जो कि डुप्ले का पापा रहता है, यानी बहुत ज़्यादा खूंखार रहता है, और दूसरे साइड से ब्रिटिश के साइड से सर आयर कूट रहते हैं। दोनों आपस में वॉर होती है। वॉर होने के बाद में ये होती है battle of Wandiwash. Battle of Wandiwash जो होता है वो एक डिसाइडिंग वॉर होती है, और यहाँ पर ट्रीटी ऑफ पेरिस हो जाती है दोनों के बीच में। ट्रीटी ऑफ पेरिस में अल्टीमेटली होता क्या है कि यहाँ पर फ्रेंच जो है वो हार जाते हैं और ब्रिटिशर जो होते हैं वो जीते जाते हैं। एज पार्ट ऑफ रिजल्ट यहाँ पर बहुत ही ज़्यादा ह्यूमिलिएटिंग ट्रीटी साइन करवाई जाती है फ्रेंच से, और ये बोला जाता है कि जो भी फ्रेंच होंगे वो लोग अपनी आर्मी अब अपने फैक्ट्री में नहीं रखेंगे। पहली चीज़ पहली चीज़ यहाँ पर बोल दी जाती है कि कोई भी आर्मी जो है वो फ्रेंच वाले नहीं रखेंगे। दूसरा बोला गया था कि ये लोग लिमिटेड लिमिटेड फॉर्मेट में रहेंगे, लिमिटेड आर्मी, लिमिटेड फोर्सेज, ठीक है, ये रखेंगे। तीसरी चीज़, इनको फोर्स किया गया था इंडिया से छोड़ करके जाने के लिए, हालांकि जो है ये पौंडीचेरी के एरिया में कुछ हद तक रह गए थे। तो ये बेसिकली बहुत ही ह्यूमिलिएटिंग ट्रीटी थी, और इस ट्रीटी के बाद में अल्टीमेटली Carnatic war जो है वो ख़त्म हो जाता है और इस तरीके से हमारे तीनों Carnatic war फिनिश हो जाते हैं। तो ये थी बेसिकली आज की हमारी क्लास, थोड़ी छोटी थी but it was really very interesting, क्योंकि Carnatic war अपने आप में बहुत ही कॉम्प्लेक्स टॉपिक है और जल्दी समझ में मोस्ट प्रॉब्ली नहीं आता होगा, लेकिन फिर भी खैर काफ़ी डिटेल में हम लोगों ने डिस्कस किया। कोई डाउट होगा तो आप अगेन अपने डाउट को recognition I S at Gmail dot com पर भेज सकते हैं। ईमेल आईडी, टेलीग्राम चैनल की लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी गई है, उसको जा करके आप ज्वाइन करके अपने डाउट्स वगैरह को पूछ सकते हैं। इसके अलावा किसी भी मटेरियल या फिर पीडीएफ के लिए जो हम लोग यूज़ करना है, इसके लिए आप ज्वाइन बटन को क्लिक करके मेंबरशिप ले सकते हैं। From there you can also get the materials of these slides, ये सारे लेक्चर्स के मटेरियल हिस्ट्री के ले सकते हैं। चलिए खैर मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में और हम लोग बातें करेंगे अब राइज ऑफ बंगाल के बारे में। Till then good bye and thank you so much.